हलो एब्रीवन, विल्कम बैक टू मै चैनल, आज मैं मेरे कीचन में बनाने जा रही हूँ आलू मेथी की सबजी, तो आईए आप लोग भी मेरे साथ चलिये, जटपट बनाने वाले आलू मेथी की सबजी बताती हूँ, इसके लिए मैंने मेथी को साप करके कट कर लिया है, य मैं इसमें डाल रही हूँ, मिर्च थोरी लाल हो गई है, और मैं इसमें आलो को डाल दूँगे, आलो को सारे को डालने के बाद मैं इसे तेज आज पे 2-3 मिनट तक फ्राई करती रहूँगी, और इस सबजी को मैं मस्टर डॉल में बना रही हूँ, जटो के पेर में, तो इ देखे इस तरह से हल्दी डाल देंगे, हल्दी डालने के बाद साथ में डाल देंगे स्वादानुसाय नमक, इस तरह से नमक डाल दूँगी और इसे चलाती रहूँगी, इसे फिर 10-15 सेकेंड तक तेज आज पे चलाती रहूँगी, अभी इसके बाद मैं कटे हुए मेती क को डाल दूंगे इसमें इस तरह से सारे मेति डाल देने के बाद मैं इसे अलू के साथ चलाते हुए मिला दूंगे ये देखिए अलू मेति को एक साथ मिला दूंगे इसी तरह चलाते फ़ैसे अब मैं इसे लीड लगाराके immediate यह माच पे दो से तीन मिनट तक पकने दूंगी देखिए हमारी आलू मेथी अब पक चुकी है आलू मेथी पक गई है बिल्कुल अच्छे से अब इसका मेन पार्ट जो है वो मैं दिखाती हूँ जो इसके स्वाद को बहुत ही ज़्यादा बरहा देगी अब इसमें मैं मस्टे डॉल डालूंगी एक चमच वो भी कच्चा इसका मेन पार्ट यही है इसमें कच्चा तेल डालने के बाद ये खाने के टाइम एक अलगी खुस्बू और स्वाद देता है इसमें से कच्चे तेल का जो खुसबोई सुआदा तो बहुत अच्छा लगता है तो आप इस तरह से गवैज जटपट बनने वाली आलू मेठी की सबजी बना कर और खा कर देखे और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से और सब्सक्राइब कर दे थाला कर दो है झाला कर दे लाग्यों घ्याजी बना कर देखे रिल्ग कर देखे हैं